गुड आफ्टरनून छात्रों, आरबीएस डिग्री कॉलेज मेजा खास के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सभी छात्रों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छात्रों, आज जो है B.Sc Ag 4th Semester का जो आपका सब्जेक्ट है वो problematic soil and their management के अंतर्गत जो है Eroded and Compacted Soil, अपरदित और संकुचित मृदा क्या है, उसके विषय में हम छात्रों जो है आपको आज अध्ययन करवाएंगे। मतलब कहने का अर्थ ये है कि जो हमारी अपरदित मृदा है, Eroded सॉइल जो है, वो एक तरीके से देखा जाए जो है प्राकृतिक प्रक्रिया है, जिसके द्वारा जब पहाड़ों के जो है क्या कहते हैं चट्टाने टूटकर छोटे-छोटे कणों में डिवाइड होते हैं जो है, तो वो जो है आगे चलकर पवन और क्या कहते हैं हवा और क्या कहते हैं हिमपात की वजह से जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है स्थानांतरित हो जाते हैं, जिसे हम अपरदित मृदा कहा जाता है। उसके बाद आपका संकुचित मृदा आता है। जो संकुचित मृदा है वो एक तरीके से मिट्टी का संघनन है, जो कि जब प्राकृतिक चीज़ों के द्वारा जब किसी पहाड़ के कण टूट के एक समतल जमीन पर अगर जो आते हैं तो उनकी जो प्रक्रिया है वहाँ पर वो एक तरीके से जो है मिट्टी का जो रूप उन्हें धारण करना रहता है, उनका धारण मिट्टी के रूप में नहीं हो पाता है। तो उन्हें सुधारने के लिए जो है हमें कई जो है प्रक्रिया करना पड़ता है, जिसके द्वारा जो संकुचित मिट्टी, मिट्टी हमारी है संघनन मृदा, वो धीरे-धीरे सुधर कर एक तरीके से कृषि योग्य मिट्टी जो है बनाई जा सकती है, जो कि उसमें आपको कई प्रकार के खादों का प्रयोग, जिप्सम का प्रयोग और क्या कहते हैं हरी खादों का प्रयोग करने से जो है उस मृदी, मृदा का अच्छे तरीके से जो है सुधार हो सकता है छात्रों। ठीक है, आइए इसके विषय में हम अध्ययन करते हैं, आगे चलते हैं। जैसे मृदा अपरदन किसे कहते हैं उसे हम आपको बता रहे हैं। मृदा अपरदन मृदा का मिट्टी के आवरण को हटाना या स्थानांतरित होने को मृदा अपरदन कहलाता है। ठीक है छात्रों, उसके बाद मृदा अपरदन से आशय मिट्टी के विनाश, मतलब विनाशकारी नुकसान जिसे कहा जाता है। उसके बाद वनस्पति विहीन नरम मृदा पर अपरदन की प्रक्रिया तीव्र होती है। अपरदन की तीव्र गति के कारण भारत में मिट्टियों की उर्वरता शक्ति प्रतिवर्ष कम होती चली जा रही है। इसका अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी अपरदित मृदा है वहाँ पे जो है जो हमारे प्राकृतिक प्रक्रियाओं के द्वारा जो है मिट्टी हमारी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो चली जा रही है, उसके द्वारा जो है हमारी मिट्टी की उर्वरता का जो है क्षति हो रहा है, जो एक विनाश का रूप जो है पकड़ रही है मृदा हमारी। इसके सुधार के लिए हमें कई उपाय भी करने चाहिए जिससे हमारी मिट्टी की जो है उर्वरता बनी रहे, उसकी सख्त काफ़ी कम या ज़्यादा टाइम तक क्या कहते हैं वहाँ पे धरातल पर बनी रहनी चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। भूमि के अपरदन की यह समस्या देश के लिए चिंताजनक है। मृदा अपरदन का यह परिणाम भूमि तक ही सीमित नहीं है, उसके आगे इसका फल हो गया मनुष्य हो गए को भी भुगतान करना पड़ता है, क्योंकि इससे भूमि की पैदावार निरंतर क्षीण होती रहती है। इसका अर्थ यह है कि जो हमारी अपरदित मृदा है छात्रों जो है वो धीरे-धीरे अपनी जो है नुकसान को कहीं न कहीं वो प्रदर्शित करते हैं, चाहे वो फल का बगीचा हो या मनुष्यों के ऊपर है, कहीं न कहीं वो जो है नुकसान को जो है दर्शाता है, जो अपरदित मृदा हमारी है। ठीक है, उसके बाद मृदा अपरदन मुख्य रूप से दो रूपों में देखने को मिलता है। जो पहला हमारा है परत अपरदन, जब मिट्टी की क्षैतिज परतें तेज हवा भारी वर्षा द्वारा उड़ाकर बहाकर ले जाई जाती है तो इस प्रकार का अपरदन परत अपरदन कहलाता है। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है कि जो हमारा मिट्टी का एक आवरण होता है वो कहीं न कहीं क्षैतिज तरीके से जो है वो एक नाले का रूप पकड़ के या पतली अवनालिका को पकड़ करके जो है वो मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होती रहती हैं और हमारी पैदावार को जो है क्षति पहुंचाती चली जाती हैं। ठीक है, आगे परत अपरदन मुख्य रूप से वनस्पति विहीन क्षेत्रों के अलावा जलोढ़ मिट्टी वाले क्षेत्रों में भी ज़्यादातर होता है अपरदन जो है। फिर उसके बाद आता है अवनालिका अपरदन। अवनालिका अपरदन जो है ज़्यादातर जो है ये ढालू भूमियों पर सबसे ज़्यादा इसका जो है अपरदन होता है। और उसके बाद ढाल युक्त भूमि पर जलीय अपरदन द्वारा प्रायः लंबी तथा सकरी नालियां निर्मित हो जाती हैं। फिर यह अवनालिकाएं प्रायः पर्वतीय ढालों तथा मुलायम बलुई मिट्टी वाले क्षेत्रों में बहुतायत से निर्मित होती है।
प्रवाहित जल द्वारा पतली एवं लंबी नालियों के रूप में होने वाले मृदा अपरदन अवनालिका अपरदन कहलाता है। इसका अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारे पहाड़ों के जो छोटे-छोटे टुकड़े टूटकर जो है जब वो नीचे आते हैं, फिर वहाँ पे एक अवनालिका मतलब जल प्रवाह के द्वारा वह अवनालिका बनने की वजह से जो है वहाँ पे अवनालिका अपरदन धीरे-धीरे स्टार्ट होके वो एक बृहद रूप ले लेता है, जिसके द्वारा जो हमारी उर्वरा शक्ति है मिट्टी की जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित हो जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं। मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले कारक। मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले कारकों में पहला जो हमारा कारक है जलवायु, जिसे हम क्लाइमेट कहते हैं इंग्लिश में। जलवायु कारक जो है मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले जलवायु कारकों में वर्षा की मात्रा, तापमान तथा वायु का वेग प्रमुख होता है। इसके द्वारा जो है जलवायु जो परिवर्तन होता है, जो कारक होता है मृदा अपरदन का, वो जो है ज़्यादातर जल वर्षा के कारण, तापमान के कारण, वायु के वेग के कारण ये प्रक्रिया स्टार्ट होती है छात्रों, जिसे आमतौर पर अगर देखा जाए जो है तो ये गर्मी के टाइमिंग में सबसे ज़्यादा अपरदन, सॉइल का सबसे ज़्यादा अपरदन होता है, क्योंकि उस टाइमिंग पे वहाँ का जो तापमान होता है वो काफ़ी ड्राई, सूखा होता है, जिसके द्वारा जो कणों का एक जुड़ने की प्रक्रिया होती है वो धीरे-धीरे जब बिखर जाते हैं जो है, तो जब वेग हवा तेज़ी बहती है जो है तो उसके द्वारा जो है वो दूसरी जगह चले जाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद सामान्यतः वर्षा की अधिक मात्रा मृदा अपरदन को बढ़ाती है, जबकि कम वर्षा वाले क्षेत्रों में मृदा अपरदन का कम प्रभाव देखने को मिलता है। जहां पे अगर सामान्यतः वर्षा तीव्र गति से हो रही है छात्रों जो है, तो वहां पे अपरदन की प्रक्रिया सबसे ज़्यादा होगी। अगर कुछ क्षेत्रों में ऐसा कुछ क्षेत्र है भारत में जो है जहां पे वर्षा बहुत कम होती है, जिसके कारण से वहां पे अपरदन की प्रक्रिया बहुत कम होती है। ठीक है, आगे चलते हैं। वर्षा द्वारा होने वाले मृदा अपरदन की मात्रा वनस्पति आवरण से संबंधित होती है। इसका अर्थ ये है छात्रों कि अगर वर्षा तेज हो रही है, अगर वहाँ पे सॉइल के ऊपरी परत के ऊपर जो है अगर वनस्पतियों से ढका हुआ है, तो जो वर्षा का वेग है वो धीरे-धीरे कम होगा, जिसके कारण से जो है जब उसकी पानी की जो स्पीड है, जो वेग है, वो अगर स्लो हो जाएगा तो धीरे-धीरे अपरदन की प्रक्रिया कम हो जाएगी वहाँ पे। फिर उसके बाद सघन अनाच्छादित क्षेत्रों में अधिक वर्षा होने पर भी न्यूनतम मृदा अपरदन होता है, जबकि वनस्पति रहित क्षेत्रों से सामान्यतः वर्षा मृदा अपरदन से सीधा संबंध मिलता है। मतलब इसका अर्थ यह है छात्रों जो है कि जहाँ पे वनस्पति ज़्यादा पाई जाती है वहाँ पे मृदा अपरदन नाम मात्र का होता है, और जहाँ पे वनस्पतियाँ कम पाई जाती हैं भूभाग पे जो है वहाँ पे जो है मृदा अपरदन की प्रक्रिया सबसे तेज होती है। ठीक है, आगे तापमान का मृदा अपरदन पर अप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है। तापांतर अधिक रहने पर चट्टानें अपक्षयित होकर ढीली हो जाती हैं तथा इससे यह चट्टानें मृदा अपरदन के प्रति पूर्व की तुलना में अधिक संवेदनशील हो जाती हैं। इसका अर्थ यह है छात्रों कि जब तापमान जिस क्षेत्र में या पहाड़ी हो या ढलाऊ भूमि हो, वहाँ पे अगर जो है तापमान ज़्यादा है जो है तो वो धीरे धीरे उनके जो कण हैं वो ढीले हो जाते हैं और वह टूटकर वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित हो जाते हैं। यह भी प्रभाव डालता है छात्रों। ठीक है, यही कारण है कि उष्ण उपोष्ण भूभागों में जहां वार्षिक व दैनिक तापांतर अधिक रहते हैं, मृदा अपरदन की दर अधिक मिलती है। फिर विश्व के उन शुष्क अर्ध शुष्क भागों में जहां धरातल पर बालू व रेत जमाव मिलते हैं, हवाओं द्वारा उच्च स्तर पर मृदा अपरदन किया जाता है। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि विश्व का कुछ ऐसा भी भाग होता है जहां पे शुष्क और आर्द्र शुष्क क्या कहते हैं मिट्टियां पाई जाती हैं, जिसके कारण से जब वहाँ का टेम्परेचर बढ़ता है तो वहाँ की जो ऊपर का सरफेस है, ऊपर की परत है जो है छात्रों, वो वायु वेग के द्वारा या पवन के द्वारा या वर्षा के द्वारा वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है बह जाती हैं। ठीक है, जहाँ पे हमारी मिट्टी की क्षति ज़्यादातर होती है, उसकी उर्वरता ज़्यादातर नष्ट होती है। ठीक है, उसके बाद सहारा थार हो गया। अरब के रेगिस्तानी भागों में वायु के प्रबल वेग से रेत के छोटे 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 बड़े टीले एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित हो जाते हैं। <clears throat> मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जहाँ पे रेतीली भूमि है, जैसे आपका राजस्थानी जो क्षेत्र है, वहाँ पे जो मिट्टी जो ऊंचे ऊंचे टीले होते हैं उनकी जब वहाँ पे क्या कहते हैं टेम्परेचर का सबसे ज़्यादा प्रभाव बढ़ता है तो वहाँ पे जो है वो टीले धीरे धीरे एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित हो जाते हैं, तो वहाँ की जो मृदा है वो एक तरीके से जो है दूषित हो जाती है छात्रों। ठीक है, आगे चलते हैं। <coughs> दूसरा जो है आपका आता है धरातली ढाल, जो एक मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले कारक हैं। धरातली ढाल मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले कारकों में महत्वपूर्ण है। जिन भूभागों में तीव्र ढाल प्रवणता होती है उनमें कम ढाल प्रवणता वाले भूभागों की तुलना में अधिक मृदा अपरदन होता है। तीव्र ढाल प्रवणता वाले भूभागों में प्रभावी जल चट्टानों को तीव्र प्रभाव के कारण शीघ्रता से अपरदित करता रहता है। इसका अर्थ ये है छात्रों जो है कि जहाँ की धरातल ढालू भूमि में है तो जहाँ पे सबसे ज़्यादा ढलान है वहाँ पे अपरदन की प्रक्रिया प्रचंड होती है, और जहाँ पे थोड़ा ही ढलान है वहाँ पे अपरदन की प्रक्रिया बहुत ही स्लो होती है, जिससे हमारी मिट्टी का जो एक उर्वरता है वो क्षति होने से काफ़ी वक्त लगता है और वो काफ़ी समय तक वहाँ पे रुके रहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। <coughs> वनस्पति कारक। वनस्पति मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले सर्वाधिक प्रभावी कारक हैं। एक तो सघन वन आवरण वर्षा के जल को रोकते हैं, दूसरे मिट्टी के अपनी जड़ों में बांधे रहते हैं। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारी वनस्पति है वो उसके जो आवरण होते हैं, वनस्पतियाँ पत्तियाँ, वो वर्षा की बूंदों की वेग को कम करके जो है वो धरातल पे गिरता है, जिसके कारण से जो है हमारा सॉइल जो है अपरदित नहीं होता है। और उसके बाद जो मिट्टी के कण होते हैं वो पौधों की जड़ों को जो है एक तरीके से बांधे रहती हैं, जिसके कारण से वहाँ पे अपरदन नहीं होता है। ठीक है। <coughs> फिर उसके बाद वनों के काटे जाने पर जल का बहाव बढ़ जाता है, जिससे वर्षा का जल अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में मिट्टी कटाव करने में सक्षम हो जाते हैं। इसका अर्थ ये है कि जहाँ पे वनों का सबसे ज़्यादा कटाव है छात्रों जो है वहाँ पे अपरदन की प्रक्रिया तीव्र हो जाती है, क्योंकि उन्हें रोकने के लिए कोई भी चीज़ें नहीं पाई जाती, क्योंकि वो पूरे तरीके से खाली आवरण होता है, तो जिससे मृदा अपरदन की प्रक्रिया तीव्र गति जो है पकड़ लेती है। फिर उसके बाद मृदा कारक हो गया। मृदा की अपरदनशीलता मृदा अपरदन की दर से सीधा संबंध रखती है। मृदा की अपरदनशीलता मिट्टी के कणों के आकार, आकार, मिट्टी की संरचना, मिट्टी की पारगम्यता और प्रवेशता तथा मिट्टी से पादप जड़ों के घनत्व आदि पर निर्भर करती है। इसका अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो हमारा मिट्टी का कटाव है वो एक तरीके से मिट्टी की संरचना, आकार और उसकी पारगम्यता को जो है एक तरीके से संभाल कर अगर न रखा जाए तो वहाँ पे मृदा का क्या कहते हैं अपरदित होना संभव हो जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद जिन मिट्टियों में अपरदनशीलता अधिक होती है वहां अपरदन कारकों द्वारा शीघ्र अपरदित कर दी जाती है, जबकि न्यून अपरदनशीलता जैसे प्राचीन कठोर चट्टानी वाले भूभाग से मिट्टी कटाव की दर न्यून न्यून रहती है, मतलब बहुत कम रहती है जो है। ठीक है, फिर उसके बाद अत्यधिक पशु चारण करना, अत्यधिक पशुओं को चराना जो है वो भी एक मृदा का अपरदन का मुख्य कारक है जो है, जिसके द्वारा हमारी मिट्टी जो है खुल जाती है। और जब मिट्टी खुल जाती है जो है तो धीरे धीरे वायु के द्वारा, वर्षा के द्वारा, हिम के द्वारा जो है वो मिट्टी हमारी जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होती रहती है। ठीक है, आगे चलते हैं। भूमि पर घास के आवरण से कमी होने पर साथ साथ मिट्टी का कटाव बढ़ाव मिलता है। जिन स्थानों पर पशुओं की संख्या अधिक है और चारागाह सीमित है, उन निरंतर चराई करने से मृदा अपरदन को बढ़ावा मिलता है। फिर उसके बाद जो कारण आता है मानवीय क्रियाएं। मृदा अपरदन से संबंधित मानवीय क्रियाएं कभी-कभी प्राकृतिक क्रियाओं को अपेक्षा अधिक प्रभावशील होती हैं, जो निम्न है। जैसे जुटाई जुताई के गलत ढंग जो है, अगर जुताई को गलत तरीके से किया जाए तो फिर अपरदन की प्रक्रिया बढ़ जाती है, जो कि मानवीय क्रियाओं के द्वारा संभव है ये। फिर ढालू धरातल पर ढाल की दिशा के अनुरूप जुताई एवं बुआई करना कुछ ऐसे गलत तरीके हैं जो कि मृदा अपरदन में सहायता प्रदान करते हैं। फिर खेत को जोतकर खुला छोड़ देना भी एक गलत ढंग है। इससे मिट्टी की उपजाऊ तत्व जो उड़ जाते हैं वह बह जाते हैं। इन कारणों से तनों की मिट्टी बहकर उड़कर समुद्र और आंतरिक जलाशयों में एकत्रित होती रहती हैं, जो कि ये मुख्य रूप से अस्थायी तरीके से जो है ये मिट्टियां एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने पर ये समुद्रों और जलाशयों में इकट्ठा हो जाते हैं, जिससे हमारी मिट्टी की उर्वरता का ह्रास होता है। फिर उसके बाद आता है अस्थायी कृषि। इस प्रकार की कृषि पहाड़ी भागों में रहने वाले आदिम जातियां ही मुख्य रूप से करती हैं, जिसके अंतर्गत एक छोटे क्षेत्र में झाड़ियों, वृक्षों आदि को काटकर जला दिया जाता है। उस स्थान पर दो या तीन वर्ष खेती करने के बाद उसे छोड़कर नए स्थान पर खेती की जाती है।
फिर इस प्रकार <coughs> आदिवासियों के क्षेत्र में निरंतर वनों के काटा जा रहा है और वृक्षारोपण पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता है, जिसके कारण फलस्वरूप मृदा अपरदन में वृद्धि हो रही है। इसका अर्थ ये है जो अस्थाई क्या कहते हैं कृषि है, वो भी जो है हमारे मृदा अपरदन को प्रभावित करती है, जो कि एक तरीके से वो एक स्थल को जो है वनों को साफ करके जो है वो एक वर्ष से दो वर्ष तक खेती करने के बाद फिर वहाँ से वो दूसरी जगह खेती करने चले जाते हैं, जिससे हमारी मिट्टी का ह्रास होता है छात्रों। ठीक है। फिर वर्षा ऋतु में फसलों का न बोना। जिन क्षेत्रों में वर्षा ऋतु में कोई फसल नहीं बोई जाती है उनमें मिट्टी कटाव बड़ी शीघ्रता से होती है, जिसका मुख्य कारण वर्षा के जल का भूमि पर सीधा प्रभावित होना या होना। मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि जिन क्षेत्रों में वर्षा कोई भी फसल अगर नहीं बोई जाती है तो वो भी मिट्टी हमारी पूरे तरीके से खुली रहती है। जब खुली रहेगी जो है तो वहाँ पे जो हमारा वर्षा की बूंदें जब डायरेक्टली गिरेंगी जो है, तो अगर वो सीधे गिरेंगी जो है तो वहाँ की मृदा का कटाव बहुत तेज़ी से होगा, जिससे हमारी मिट्टी का उर्वरता का ह्रास होता है। फिर उसके बाद आता है अस्थिर ढालों पर खेती करना। <clears throat> जिन क्षेत्रों पर मिट्टी असंगठित एवं वनस्पति विहीन पाई जाती हैं उन ढालों पर खेती करने से भी मृदा अपरदन होता है। मृदा अपरदन के प्रभाव और हानियाँ। मृदा अपरदन के प्रभाव स्वरूप निम्न समस्याएं उत्पन्न होती हैं। मिट्टी की कटती हुई उर्वरता शक्ति का ह्रास होता है। फिर जिन क्षेत्रों में मिट्टी का कटाव बृहद स्तर पर होता है उन क्षेत्रों में मिट्टी की गहराई कम हो जाती है, जिससे पानी को अधिक समय तक रोकने की उनकी क्षमता घट जाती है। फिर इसके अतिरिक्त मिट्टी की अत्यधिक उपजाऊ ऊपरी परत, जिसमें वनस्पति का भोजन जीवाश्म सहित विद्यमान रहता है, नष्ट हो जाती है, जिसके बाद परत इतनी उपजाऊ नहीं रह पाती है। फिर दूसरा कारण आता है छात्रों जो है भयंकर बाढ़। <clears throat> उन क्षेत्रों में जहां वनों को पूर्णतया साफ कर दिया जाता है, बाढ़ें कम समय के अंदर या अंतर से एवं भयंकर रूप से आती हैं, जिसके लाखों की संख्या में पशु और तथा मनुष्य मर जाते हैं। फिर फसलों, यातायात, संचार व्यवस्था, व्यापार आज सभी पर मृदा अपरदन का कुप्रभाव पड़ता है। फिर भारत की कोसी, सोना, स्वर्ण रेखा, तिस्ता, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, गंगा, यमुना नदियों में प्रायः बाढ़ आती रहती हैं, जो काफ़ी भयंकर साबित होती रहती हैं, जो मृदा का अपरदन का मुख्य कारण है।
फिर उसके बाद इसका प्रमुख कारण पहाड़ी क्षेत्रों में वनों का काटा जाना ही है। यह अनुमान लगाया गया है कि गंगा नदी मिसिसिपी नदी की अपेक्षा आठ गुना अवसाद बहाकर ले जाती है। चीन की पाली नदी बंजर उच्च भूमि से 2500 मिलियन टन प्रति वर्ष की दर से मिट्टी का प्रवाह को करती है, मतलब कटाव करती है। नदियों तथा तालाबों में मिट्टी का कटाव का जमाव, जल के साथ कटी हुई या हवा द्वारा उड़ाई गई मिट्टी नदियों, झीलों, तालाबों में एकत्र होती रहती हैं। आंधी या बाढ़ के समय मिट्टी की वहन एवं जमाव का कार्य बड़ी तेजी से चलता रहता है छात्रों, ठीक है। <clears throat> फिर उसके बाद इसके अतिरिक्त जिन नदियों पर बांध बने हैं उन नदियों के साथ बहकर आने वाली मिट्टी निरंतर बांधों में एकत्रित होती रहती हैं, जो कि हमारे लिए बहुत उपजाऊ मिट्टी है, जिसे हम जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं। फिर नदियों में मिट्टी की निरंतर जमाव से कालांतर से नदियां अपना मार्ग ही बदल देती हैं, झीलें उथली हो जाती हैं और कभी-कभी समाप्त भी हो जाती हैं, जो ये भी एक कारण है मृदा अपरदन होने का। फिर मिट्टी की निचली परत के जल स्तर से कमी होना, वनस्पति विहीन क्षेत्रों में निरंतर तीव्र वर्षा के कारण मिट्टी की ऊपरी परत का तो क्षरण होती है, इसके साथ साथ मिट्टी की निचली परत में पानी की इतनी शीघ्रता से नहीं सोख पाती है, अतः जल का स्तर नीचा हो जाता है, जिसका कृषकों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है और सिंचाई के साधनों, कुओं एवं ट्यूबवेलों से पानी प्राप्त करने के लिए अत्यधिक व्यय करना पड़ता है। सूखे वर्षों में बहुत ही कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। उसके बाद ऐसे क्षेत्रों में वृक्षों को भी भूमि से पानी नहीं मिल पाता। मृदा अपरदन रोकने के उपाय, मृदा संरक्षण बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण प्राकृतिक संसाधनों का बड़े पैमाने पर विनाश हो रहा है, जिसमें अनेक प्राकृतिक संसाधनों के नष्ट होने का खतरा पैदा हो जा गया है। इसीलिए मृदा क्षरण द्वारा विनाश रोकना आवश्यक हो गया है। मृदा क्षरण के निम्नलिखित उपाय। पहाड़ी एवं पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीदार खेतों में फसल उगाना चाहिए। इन सब चीज़ों के उपाय, रोकने का उपाय जो है हम बतला रहे हैं छात्रों कि पहाड़ी एवं पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीदार खेतों में फसल उगाना चाहिए। फिर उसके बाद <clears throat> खेतों में बांधकाएं बनाकर नालीदार अपरदन को रोकना। <coughs> शुष्क प्रदेशों में पवन की गति को रक्षक मेखाल पेड़ या पौधों की बाढ़ द्वारा कम करके मृदा अपरदन को रोकने, पहाड़ी ढालों पर तथा बंजर भूमि में वृक्षारोपण करने से पशुओं की चराई पर नियंत्रण करना चाहिए। पर्वतीय ढालों एवं ऊंचे नीचे क्षेत्रों में बहते हुए जल का संग्रह करना चाहिए डैम बनाकर। ग्रामीण क्षेत्रों में चारागाहों का विकास करना चाहिए।
मतलब कहने का अर्थ ये है छात्रों जो है कि अगर हमें अपनी मृदा का अगर अपरदन को रोकना है तो हमें ये सारी उपाय जो है करना अति आवश्यक है, नहीं तो हमारी मिट्टी की जो उर्वरता है, जो शक्ति है, जो हमारे पोषक तत्व है, जो माइक्रो बैक्टीरिया हैं, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने पर जो है नष्ट हो जाते हैं, जिसके कारण से हमारी मृदा का विनाश होना बहुत ही गंभीर रूप ले लेता है। ठीक है छात्रों, यहाँ पे ये टॉपिक समाप्त होता है। अगली टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। सभी छात्रों को हार्दिक।